Body dialysis catheter, dialysis में यूज होने वाले कौन कौन से कैथेटर होते हैं और इनका काम क्या होता है, इनका साइज क्या होता है, इनके बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए हम बताते हैं क्या dialysis catheter is a catheter use for exchange blood. ये क्या करता है, हमारी बॉडी से ब्लड को एक्सचेंज करने का काम करता है। And from hemodialysis machine and patient. ये क्या करता है, hemodialysis मशीन में ब्लड को फिल्टर करके और पेशेंट में वापस रिटर्न कर देता है। इसका ये वर्क होता है। How many type of catheter, कितने प्रकार के कैथेटर होते हैं, hemodialysis कैथेटर और peritoneal dialysis कैथेटर। तो हम बात करते हैं hemodialysis कैथेटर की। hemodialysis कैथेटर है जो तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, और जो peritoneal dialysis कैथेटर है वो दो प्रकार के होते हैं, जो आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। हम आगे बताते हैं, बात करते हैं कैथेटर वर्क के, कैथेटर क्या वर्क होता है इसके बारे में बताते हैं। The dialysis catheter two lumens catheter होता है, जिसमें क्या होता है, वेंस और आर्टरी होती हैं दो, हालांकि दो लूमेन कैथेटर होता है जो वेंस में डाला जाता है, जो natural arteries carries blood away. ये क्या कहता है, ब्लड को कैरीज करता है फ्रॉम the heart. Heart ये क्या करता है, ब्लड को कैरीज करता है कहाँ से, हार्ट से। Veins lumen return blood towards the heart. ये क्या करता है, वापस ये रिटर्न ब्लड करता है हार्ट में। The arterial lumen typically red जो blood from the patient, ये क्या करता है, ब्लड को पेशेंट में लाता है। And carries it the dialysis machine. ये क्या करता है, पेशेंट से ब्लड लेकर dialysis मशीन में ले जाने का काम करता है। Will the veins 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 lumen typically blue, जो ब्लू कलर की होती है, जो वेंस होती है, जो क्या करती है, ये मशीन से फिल्टर होकर ब्लड को क्या होता है, रिटर्न ब्लड टू पेशेंट। ये क्या करती है, रिटर्न ब्लड टू पेशेंट, ये क्या करती है, ब्लड को फिल्टर करके क्या अपन के पेशेंट को में रिटर्न कर देती हैं। Rate of the dialysis catheter range between two hundred and five hundred M L per minute. इसकी जो dialysis मशीन की जो रेंज होती है, स्पीड चलने की जो होती है, टू हंड्रेड से five hundred M L per minute के हिसाब से चलता है। आगे टेम्परेरी एक्सेस क्या होते हैं, जो ब्लड को निकालने के लिए टेम्परेरी एक्सेस किया जाता है, एक्सेस का यूज़ करते हैं और dialysis करते हैं। Central venous catheter use from the temporary access. Central venous catheter होते हैं जितने प्रकार के टेम्परेरी एक्सेस होता है, typically used from the less than twenty one days के लिए इसका उपयोग किया जाता है, और किस कोई कोई होता है वो थर्टी डेज के लिए होता है। Type directly in the veins, ये क्या होता है, डायरेक्टली when में डालते हैं। Are the two two और थ्री ल्यूमन कैथेटर होते हैं, जो तीन दो और तीन प्रकार के डिजाइन किए जाते हैं, जिसमें एक आर्टरीज और एक वेंस टाइप की उसमें निकाल देते हैं। They थ्री ल्यूमन कैथेटर होते हैं। Third lumen catheter useful the administration of the fluid antibiotics के लिए उपयोग किया जाता है। जो मेडिसिन का उपयोग करते हैं जो उसमें डायरेक्टली अपन कैथेटर के द्वारा दे, दे सकते हैं। Contact without having to fluid, ये क्या होता है, find other the place and the intravenous access. This type the catheter intravenous access, this type the catheter is useful the time venous access for the acute renal failure and patient quickly for dialysis. जब अपन को इमरजेंसी dialysis करना होती है तो उसके लिए हम टेम्परेरी एक्सेस का उपयोग किया किया जाता है। फिर इसके बाद परमानेंट कैथेटर भी होते हैं और इसके अलावा हम फिस्टुला का उपयोग करते हैं। लॉन्ग टर्म एक्सेस के लिए हम परमानेंट कैथेटर का उपयोग करते हैं। कैथेटर प्लेस, हम कैथेटर को कैसे डालते हैं, बात करते हैं आई जे वी मतलब internal jugular veins catheter. In the neck neck advancing into the superior vena cava, इसमें इसका होता है towards the right atrium of the heart. इसमें क्या हो, राइट एट्रियम से हार्ट में डालते हैं, हार्ट में राइट एट्रियम में डाला जाता है। फिर फिर into S P C all the catheter in the inside vena cava in right. इसका जो साइज होता है जो आई जे वी कैथेटर का बारह से तेरह सेंटीमीटर लेंथ होती है, जो किसके में होती है, मेल्स में होती है। और जो ग्यारह से बारह सेंटीमीटर लेंथ होती है फीमेल्स में होती है। जो आपको एक कैथेटर दिख रहा होगा, इस प्रकार से कैथेटर का उपयोग होता है। अब बात करते हैं परमाकैथ। परमाकैथ क्या होता है उसके बारे में बताते हैं। अब permacath incision in the placement of the special I V line, इसका स्पेशल आईवी लाइन में इसका उपयोग किया जाता है। The blood vessels in your neck neck और अपर चेस्ट, ये अपर चेस्ट के में क्या उपयोग किया जाता है, just the under the collarbone. This type of the catheter is used from short term, इस शॉर्ट टर्म के लिए इस कैथेटर का उपयोग किया जाता है। Dialysis treatment, the catheter is the then the threaded into the right side और your heart and right atrium में इसका उपयोग किया जाता है। इसके दो आपको दिख रहा होगा इस प्रकार से इस कैथेटर को डाला जाता है। अब बात करते हैं perma catheter size around the fifty centimetre in length approximate. बात करते हैं फेमोरल कैथेटर क्या होता है। The femoral site of often use the introduction the venous device. Venous device जो इंफीरियर वेना कावा जो फिल्टर करती है, ब्लड को फिल्टर करती है। Pulmonary artery catheter leaves venous stent. ये आपको दिख रहा होगा इस प्रकार से ये आपको कौन सा परमा वो फेमोरल कैथेटर का उपयोग किया जाता है। कैथेटर साइज इसे पच्चीस सौ फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर लेंथ होती है जो फेमोरल कैथेटर होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें।